दोस्तों, क्या आप भी हाथ से लिखने वाली सामान्य ज्ञान की ऐसी वीडियो बनाना चाहते हैं जिसमें ना तो आपको चेहरा नजर आए और ना ही आपकी आवाज़ रिकॉर्ड हो, जैसे कि ये वाला वीडियो।
हिमालय की कौन सी पर्वत चोटी असम राज्य में स्थित है? इस प्रश्न का सही उत्तर है नामचा बरवा।
अगर आप भी हाथ से लिखने वाली सामान्य ज्ञान की ऐसी ही वीडियो बनाना चाहते हैं तो आज वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक का देखते रहिए, क्योंकि मैं इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि कैसे आप इस तरह की वीडियो बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में आ जाना है और एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है जिसका नाम है B E N I M E, Benime. इसकी स्पेलिंग यहाँ पर आप देख लीजिए। इसको आपको प्ले स्टोर में सर्च करके इंस्टॉल कर लेना है। इस तरीके का इसका आइकन आपको मिल जाएगा। ये बिल्कुल फ्री है, कोई भी पैसा इसमें आपको नहीं देना है। तो इसको आप इंस्टॉल कर लीजिए और इसको ओपन कर लीजिए। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपनी शॉर्ट वीडियो का एक नेम टाइप कर देना है, क्या नाम आपकी वीडियो का होने वाला है। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यूट्यूब एक हज़ार अस्सी पी, आपको इस पर क्लिक करके वीडियो का साइज़ क्रिएट कर लेना है। यदि आप शॉर्ट वीडियो बनाना चाहते हैं तो उसका साइज़ आपको टिकटॉक सात सौ बीस ये वाला क्रिएट करना होगा और फिर नाम डाल कर क्रिएट मूवी पर क्लिक कर देना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर टाइटल में जी के लिख दिया है, फिर क्रिएट मूवी पर क्लिक कर देते हैं। आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस नज़र आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाला बैकग्राउंड है वाइट कलर का। यदि आप ये बैकग्राउंड बदलना चाहते हैं, किसी दूसरे कलर का लेना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर बीजी पर क्लिक करके इसको दूसरा सेट कर सकते हैं। तो मैंने बीजी पर क्लिक किया, सेलेक्ट कलर पर क्लिक किया और यहाँ से मैं कोई भी एक बैकग्राउंड ले लेता हूँ जो मुझको अपनी वीडियो का बैकग्राउंड चाहिए। मैंने यहाँ पर ये ले लिया है। अब हम यहाँ पर देखिए टेक्स्ट, ये जो है टेक्स्ट पर क्लिक करके हमें यहाँ पर टाइप करना है किस एग्ज़ाम के लिए मैं ये जीके बना रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ R R B group D, group D G K. इस तरीके से आपको यहाँ पर लिख लेना है और इसको स्क्रॉल करके सबसे ऊपर सेट कर देना है। और यहाँ पर आप ड्यूरेशन में देख सकते हैं, जो ड्यूरेशन है ये देखिए यहाँ पर ये वाला जो इसका टाइम है ये आपको बिल्कुल ज़ीरो करना है। ये हम ज़ीरो क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमको ये जो टाइटल है शुरू से आखिर तक दिखाना है और हमें इसको हाथ से लिख कर भी नहीं दिखाना है। ये वाला हम इसलिए इसको ज़ीरो कर रहे हैं। तो हमने इसको यहाँ पर ज़ीरो कर दिया, सेट हो गया। अब हम यहाँ पर अपना क्वेश्चन लिख लेते हैं। फिर से हमें टेक्स्ट पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर हमको अपना क्वेश्चन टाइप करना होगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर क्वेश्चन को पहले ही फिलअप कर रखा है तो मैं यहाँ पर इसको इंसर्ट कर देता हूँ। तो देखिए क्वेश्चन जो है आपका सेट हो गया। अब आप इसका साइज़ घटाया बढ़ा सकते हैं, उसको आप यहाँ से घटाया बढ़ा सकते हैं। देखिए सौ साइज़ है इसका, तो मैं इसको कम कर लेता हूँ थोड़ा।
जिससे कि हमारे फ्रेम में बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए इस तरीके से। और फ्रेम में यहाँ से बढ़ा लेता हूँ। ये देखिए क्वेश्चन हमारा यहाँ पर इस तरीके से सेट हो गया। यदि आप इसका कलर बदलना चाहते हैं तो आप इसका कलर यहाँ पर क्लिक करके इसको बदल सकते हैं। तो मैं इसका कलर यहाँ पर ले लेता हूँ, दूसरे कलर में देखता हूँ, ये ठीक है। यहाँ पर ये मैंने कलर इसका यहाँ पर ले लिया और इसको ऐसे स्क्रॉल करके ऊपर रख दिया। और ये जो आपका इसका ड्यूरेशन टाइम है आप इसको दो या तीन सेकंड का रख सकते हैं, जिससे कि जब ये पेंसिल से लिखेगा तो कम से कम तीन सेकंड में लिख कर तैयार हो जाए या दो सेकंड में लिख कर तैयार हो जाए। तो मैं यहाँ पर फ़िलहाल दो ही सेकंड रखने वाला हूँ, तो आप भी इसका दो सेकंड ही रखिए क्योंकि मैं शॉर्ट वीडियो बनाने वाला हूँ। ये वाली आपको दो सेकंड ही रखनी है। तो ये आपका हमारा क्वेश्चन पूरा हो गया है। अब हम यहाँ पर इसमें इसके ऑप्शन डालेंगे कि कौन-कौन से ऑप्शन इसमें होंगे। चार ऑप्शन हम इसमें डालने वाले हैं। टेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पर हम फिल करेंगे। तो जो हमारे ऑप्शन फिलअप करने हैं हमको वो एक एक करके ही फिलअप करने हैं। पहले एक क्वेश्चन फिलअप करेंगे, फिर दूसरा फिलअप करेंगे, फिर तीसरा, फिर चौथा, जिससे कि हमारा जो वीडियो बने वो काफ़ी अच्छा दिखे। तो मैं यहाँ पर ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ऑप्शन नंबर ए ऐसे डॉट लगा के फिर यहाँ पर लिख लेते हैं प्रोटीन संश्लेषण। हमारा पहला ऑप्शन यहाँ पर टाइप हो गया है। देखिए इसको आप इधर साइड में कर सकते हैं, इसका साइज़ आप घटाया बढ़ा सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा इसका साइज़ बढ़ा लेता हूँ। ये देखिए इसका साइज़ बढ़ गया है और इसका ड्यूरेशन टाइम मैं यहाँ पर एक सेकंड का रखने वाला हूँ। ये वाला जो है एक सेकंड का, आप भी इसका एक सेकंड ही रखिएगा तभी आपका वीडियो अच्छा बनेगा। इसको ओके कर दीजिए। इसका एक सेकंड यहाँ पर हो गया है और इसका मैं कलर भी यहाँ पर बदल लेता हूँ ताकि और अच्छा सा यहाँ पर ये दिखे, इसलिए मैं इसका कलर दूसरा ले लेता हूँ। तो ये हमारा पहला ऑप्शन यहाँ पर सेट हो गया। अब हम दूसरा ऑप्शन यहाँ पर डालेंगे, फिर से टेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर इस तरीके से बी और ऑप्शन नंबर बी डालेंगे। ये दूसरा ऑप्शन भी हमारा यहाँ पर तैयार हो गया। इसका भी हम थोड़ा साइज बढ़ा लेंगे और इसको इधर सेट कर देंगे और इसका ड्यूरेशन टाइम भी हम यहाँ पर एक सेकंड कर देंगे। फिर हम यहाँ पर ओके कर देंगे और तीसरा ऑप्शन यहाँ पर टेक्स्ट पर क्लिक करके तीसरा भी यहाँ पर डाल देंगे। तो हमने यहाँ पर चारों ऑप्शन फिलअप कर दिया है और उनका ड्यूरेशन टाइम एक एक सेकंड का कर दिया है। तो अब हम अपना वीडियो चलाकर देखते हैं एक बार कैसा है। ये देखिए जो आपका R R B group D G K है वो आपका ऐसे ही रहेगा स्थायी शुरू से आखिर तक, बाकी आपका लिख कर दिखाएगा हाथ से। तो यहाँ पर देखिए आप नीचे देख सकते हैं हैंड, यहाँ से आप हैंड भी बदल सकते हैं, कौन सा हाथ यहाँ पर लेना चाहते हैं, किस तरीके का आप ये चंदा सा लेना चाहते हैं इससे लिख कर दिखा देगा आपको। ये देखिए ऐसे, यदि आप कोई सा दूसरा हैंड लेना चाहते हैं आप वो यहाँ पर ले लीजिए। आप जो भी आपकी मर्जी है वो हैंड यहाँ से आप यूज कर सकते हैं। तो ये आपका एक क्वेश्चन बनकर पूरा तैयार हो गया है। अब इस पर हम लगाएंगे राइट का चिन्ह, इस यानी कि इन ऑप्शंस में से हमारा कौन सा उत्तर सही है उसके सामने राइट का चिन्ह हमको लगाना है। तो यहाँ पर हम जाएंगे स्टिकर पर, देखिए स्टिकर जो है इस पर जाएंगे और यहाँ पर जाने के बाद आप इसमें से इंटरनेट को ऑन रखिएगा और यहाँ पर आपको बहुत सारे स्टिकर मिल जाएंगे। इसमें से आप कोई राइट टिक चुन लीजिएगा, जैसे कि ये वाला राइट का है। अब इसका साइज हम यहाँ पर बिल्कुल कम कर देंगे सारा का सारा, और जो भी ऑप्शन आपका सही होगा उसके सामने इसको ऐसे रख देंगे। और इसका ड्यूरेशन टाइम हम यहाँ पर करने वाले हैं एक सेकंड। इस राइट वाले चिन्ह का भी ड्यूरेशन टाइम आपको एक सेकंड करना है। यहाँ पर देख लीजिए एक सेकंड इसका हमने कर दिया है। अब इसको ओके कर दीजिए। अब यहाँ पर देखिए वीडियो को प्ले करके देखते हैं। ये देखिए आपका यहाँ पर कंप्लीट क्वेश्चन पूरा हो गया है। यदि आप अपनी आवाज़ इसमें ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर म्यूजिक पर क्लिक करेंगे, और यदि आप अपनी आवाज़ नहीं ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर रोबोट की आवाज़ भी ऐड कर सकते हैं। मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। इसमें अपनी आवाज़ या फिर रोबोट की आवाज़ लगाने के लिए आपको यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला जो है इसमें थ्री डॉट जो है इस पर आपको क्लिक करना है। ये थ्री बिंदी है इन पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिख सकता है ऐड ऑडियो बीटा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो म्यूजिक लाइब्रेरी और टेक्स्ट टू स्पीच, आपको टेक्स्ट टू स्पीच पर क्लिक करना है। और यदि आप अपनी आवाज़ नहीं लगाना चाहते, किसी रोबोट की आवाज़ में इसको सुनाना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप सबसे ऊपर अपना क्वेश्चन को हिंदी में टाइप कर दीजिएगा। हिंदी में टाइप करेंगे तो हिंदी में बोलेगा, इंग्लिश में टाइप करेंगे तो इंग्लिश में बोलेगा। तो मैं यहाँ पर आप अपना क्वेश्चन यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। इसका जो सही उत्तर है वो भी यहाँ पर आपको लिखना होगा। जैसे कि मैं यहाँ पर लिखने वाला हूँ, इस प्रश्न का सही उत्तर है प्रोटीन संश्लेषण। यहाँ पर मैंने इसका सही जवाब यहाँ पर डाल दिया है। अब save as M P three इस पर क्लिक कर लेना है। और चलिए मैं आपको यहाँ पर सुना देता हूँ।
कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति में कौन सा कार्य संपादित नहीं होगा? इस प्रश्न का सही उत्तर है प्रोटीन संश्लेषण।
तो इस तरीके से आप इसको सेट कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इस वीडियो को प्ले करके देखते हैं और देखते हैं किस तरीके से ये सेट हुआ है और आवाज़ कैसी इसमें मैच हुई है।
कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति में कौन सा कार्य संपादित नहीं होगा? इस प्रश्न का सही उत्तर है प्रोटीन संश्लेषण।
तो देखा आपने कितने बेहतरीन तरीके से ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। इसके बाद यदि आप और भी प्रश्न इसमें जोड़ना चाहते हैं, इसी वीडियो में आगे भी प्रश्नों को जोड़ना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये प्लस वाला बटन है, इस पर क्लिक करके अगला पेज ले लीजिए और ठीक इसी प्रकार से इसमें क्वेश्चनों को ऐड कीजिए जैसे कि हमने ये अभी पूरे वीडियो में सीखा है। और यदि आप तीसरा प्रश्न जोड़ना चाहते हैं तो प्लस के आइकन पर क्लिक कीजिए, चौथा, पांचवा, जितने भी आप करना चाहते हैं क्वेश्चन ऐड उतने यहाँ पर पेज ऐड कर दीजिए और सेम यही प्रक्रिया अपनाइए और अपने क्वेश्चन को बना लीजिए। तो ये एक बेहतरीन एप्लीकेशन है जिससे आप हाथ से लिखने वाले short gk video के प्रश्नों को बना सकते हैं। काफ़ी अच्छे तरीके से, इससे और भी बेहतर तरीके से आप बना सकते हैं। इसको आप जैसे ही यूज करते जाएंगे आपका हाथ इसमें साफ़ होता जाएगा और आप बहुत जल्दी ये सारा काम कर लेंगे। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। हो सके तो किसी दूसरे के साथ भी इसको शेयर कीजिएगा। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।